दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आईूं खीरा गर्मी की गरम गरम धूप में ठंडा ठंडा खीरा दिख जाए तो माइंड ब्लोइंग हो जाता है खीरे में पानी की मातरा बहुत जादा होती है जो गर्मी में डी हाइडरेशन से बचाती है लेकिन खीरे के कुछ ऐसे भी उपयोग हैं जो आपको नहीं पता होंगे खीरा सांस की बद्बू और हैंग ओवर के इलाज से लेकर शीशे के फौक हटाने और स्टील की सफाई तक ऐसी कई समस्याओं के समाधान में काम हाता है ऐसे ही कुछ और असमाने फायदे बताऊंगी मैं आपको आज अक्सर बातरूम का शीशा बहुत फंगी और धुंदला हो जाता है उसके लिए एक खीरे का टुकड़ा लीजिए और उसे शीशे पे रगड़िये इससे शीशा साफ होगा और बातरूम में सपा जैसी महक भी आ जाएगी खीरे में बहुत ज्यादा विटमिन बी और कार्बो हाइडरेट होते हैं जो आपको कई घंटों तक एनरजेटिक रखते हैं तो इसलिए अगर आप ठकान महसूस करें तो खीरा खाईए क्या आप जानते हैं दोस्तों कि खीरा आपके गार्डन के अन्य प्लांट्स को कीडों से भी बजाता है इसके लिए एक अल्यूमीनियम की थाली लीजिए और उसमें खीरे के कुछ स्लाइस रखकर पौधों के पास रख दीजिए क्योंकि खीरा और अल्यूमीनियम एक साथ आप ऐसी प्रक्रिया करते हैं और इस प्रकार की गंद छोड़ते हैं जिससे गार्डन कीडों से मुक्त रहता है और पेड़ खुलकर सांस लेते हैं खीरा खाने से भूख कम लगती है इसलिए अगर आप डायटिंग करना चाहते हैं या अपनी खाने की आदत से बचना चाहते हैं तो खीरा खाएं अगर आप नल, सिंक या स्टेनलेट स्टील जैसी रसोई की फिटिंग को साफ करना चाहते हैं तो भारी केमिकल्स की बजाए खीरे के स्लाइस लीजिए और उससे साफ करने से जमी हुई गंदगी हट जाएगी और आपकी तवचा को भी कोई नुकसान नहीं होगा हैंग ओवर से बचने के लिए शराब पीने के बाद खीरे का एक टुकड़ा खाएं इससे हैंग ओवर ज्यादा नहीं होगा खीरे में 90% पानी के अलावा शुगर और विटमिन होते हैं जो बॉडी को बैलन्स बनाये रखते हैं साथ ही अगर आप खीरा रोज खाएंगे तो सिरदर्द भी नहीं होगा मुँ से बद्बू आने पर खीरा खाएं यह मिंट की तरह काम करता है और बद्बू नहीं आती स्किन पर या दिवारों पर यदि पैन और सिहाई के निशान है तो उसको हटाने के लिए खीरे का एक टुकड़ा उस जगाँ पर रगणे और इससे पैन के दाग चले जाएंगे हरे हरे खीरे के आपने हरे बरे फायदे जाने इसलिए अपने शरीर को हेल्दी रखने के लिए खीरा खाईए और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए